इस लेक्चर के अंदर अभी आपको जो चीज़ मैं बताने वाला हूँ that is related to modular arithmetics या मॉडुलस अरिथमेटिक्स। मॉड क्या होता है और मॉडुलस क्या चीज़ें होती हैं, इनको हम देखते हैं बड़ी डिटेल के अंदर। मेरी स्क्रीन आपके सामने शेयर हो रही है। यहाँ पे Modular Arithmetics की मैं डेफिनेशन उठा के आपके पास पहले ले आता हूँ and then we will see कि हमारे पास ये किस तरीके से चलती है और हमारे पास जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं वो कैसे इन दोनों, अ, मॉडुलस थ्योरीज को हमारे पास नंबर थ्योरी के अंदर लेके आते हैं। Just give me one second, मैं इसको थोड़ा सा नीचे ले आऊँ ताकि ये पीछे वाले के साथ जो है वो मिक्सअप ना हो। Now we will see. तो Modular Arithmetics क्या होती है वो देखते हैं हम। ये ऑफन इसको हम अरिथमेटिक ऑफ द क्लॉक भी बोला जाता है। क्यों बोला जाता है इसकी बात भी हम देखते हैं। But this introduces a unique way to handle numbers. जब आपके पास इतना ज़्यादा डेटा आ गया है, डेटा के अंदर है नंबर्स, उसको हैंडल करने के लिए ये मॉडुलर, अ, Modular Arithmetic जो है इसके डिफरेंट ऑपरेशंस हम परफॉर्म करते हैं। आई विल शो यू कौन कौन से हैं। It's a system wherein numbers wrap around upon reaching a certain value known as the modulus. ठीक है, हम एक ऐसे नंबर्स को डील कर रहे होते हैं कि जिसमें हम एक सर्टन वैल्यू जो मॉडुलस है उस तक पहुंचते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास की टर्म आई कि मॉडुलस क्या होता है। मॉडुलस क्या है, पहली चीज तो ये। This concept has widespread application from computer science to cryptography, जो कल भी मैंने आपको बताया था, और ये ग्राउंड वर्क देता है एडवांस मैथमेटिकल थ्योरीज को। और Modular Arithmetics जो है बेसिकली ये डिफरेंट जगहों पे हमारे पास, अ, काम आती है। मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ कि Modular Arithmetics में मॉडुलस होता क्या है। ठीक है, एक ऑपरेशन मैं आपको बताता हूँ। अगर मेरे पास यहाँ पे एक नंबर है, से फॉर एग्जांपल 7 है, ठीक है, अगर हम इसको 7 को लिखें कि 7 का जो मॉड है वो कितने के बराबर है, यहां पे क्या चीज आती है। अगर हम 5 पे 7 को डिवाइड करते हैं, 5 वन ज़ार 5 और पीछे हमारे पास 2 बचते हैं, ठीक है, सो ये जो हमारे पास 2 बच रहे हैं ये वैल्यू यहां पे आएगी। अगर हम 7 का मॉड 5 करेंगे, 7 मॉड 5 यानी कि 7 mod 5 is equal to 2, because when we divide 7 by 5 तो हमारे पास जो रिमाइंडर बचता है यानी कि जो बची हुई अमाउंट है रिमाइंडर, वो हमारे पास 2 आता है। इसका मतलब आपको ये समझना ज़रूरी है कि बेसिक ऑपरेशन हमारे पास, अ, जो, अ, मॉडुलर के अंदर आता है या मॉडुलस होता है, उसका बेसिक ऑपरेशन ये होता है कि जब भी आप किसी नंबर का मॉड लेते हैं ऑन अ गिवन एंटिटी या गिवन अरिथमेटिक या ऑपरेशन या आपके पास कोई भी इंटीजर है, तो उस पर डिवाइड होने के बाद जो आपके पास रिमाइंडर बच जाता है उसको हम मॉडुलस बोलते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे आपको एक चीज़ समझने की और ज़रूरत है कि विजुअलाइजेशन ऑफ द क्लॉक, और हम देखते हैं कि किस तरीके से ये मॉडुलस हमारे पास काम आता है।
एक छोटी सी मैं डेफिनेशन यहाँ पे लेके आता हूँ और आपको फिर समझाता हूँ इसको और भी डिटेल में। हियर अगर आपके पास एक क्लॉक अपने पास तसव्वुर करें, ठीक है, एक क्लॉक अपने पास एक तसव्वुर करें, आपको पता है कि जब भी हम मॉडुलर अरिथमेटिक्स को देखते हैं और इसकी डेफिनेशन की तरफ हम रिवर्स बैक मूव कर रहे हैं, ठीक है। सो पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट समझाता हूँ, फिर इसकी डिफाइन हम करेंगे और इसको समझेंगे। A simple way to visualize modular arithmetics is to think of a clock. अगर आपके पास एक क्लॉक है समथिंग लाइक दिस, ठीक है, अब गौर कीजिएगा, a standard clock operates on a 12 hours. तो जाहिर बात है यहाँ से 12 होगा, यहाँ पे 6 होगा, यहाँ पे आपके पास 3 है, यहाँ पे 9 है, तो यहाँ पे 12, 3, 6 एंड 9, इस तरीके से आपकी सुइयां चल रही होती हैं, ठीक है। और यहाँ पे ऑब्वियसली यहाँ पे आपके पास 1 होगा, 2 होगा, 3 है, 4, 5, 6, 7 हो गया, 8, 9, 10, 11 और 12, ये हो गया, ठीक है। When the hour hand moves past 12, या 12 बजे के बाद जब भी आपका आवर हैंड मूव करता है तो वो दोबारा से 1 पे चला जाता है, ठीक है। अब इसकी डेफिनेशन जो है वो मॉडुलस की हम देखते हैं। अब आपको ज़रा समझ आ जाएगी। यहाँ पे मैं इसको प्रिंट करता हूँ and here you go. Modulus के समझने के लिए अब आपको थोड़ी और समझ आ जाएगी क्या होता है। Modular arithmetic is the modulus, ठीक है। तो जो मॉडुलर अरिथमेटिक है उसकी बेसिक्स, बेसिस जो है वो मॉडुलस है। वो क्या होता है? अ स्पेसिफिक नंबर, एक ऐसा नंबर, हम उसको एन कह देते हैं, कोई भी एक number, that sets the threshold for a wrapping around, for wrapping around, ठीक है। एक थ्रेशोल्ड बताता है कि इसके बाद आपके नंबर दोबारा से एक से स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। कोई थ्रेशोल्ड बताता है, एक लिमिट बताता है, या थ्रेशोल्ड क्या होता है, एक लिमिट आपको बताता है। और उसको क्या कहते हैं कि इसके बाद आपके नंबर दोबारा से रैप अराउंड हो जाएंगे, यानी कि आपके पास एक लिमिट चली है 1 से 12 तक, फिर दोबारा से उसी साइकिल में रिपीट होना स्टार्ट हो जाएंगे। It acts like a reset point, एक ऐसा पॉइंट जिसके बाद आपको रीसेट मिल जाता है, उसको हम बोलते हैं beyond which numbers revert back to a set range. यानी कि अगर मैं यहां पे 1 2 3 4 5 6 7 8 और नौ, दस, ग्यारह, बारह लिखूंगा ना, तो आपके नंबर बारह के बाद क्लॉक के अंदर रिवर्ट एक से फिर स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये सिस्टम चलता जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास थ्रेशोल्ड क्या है, यहाँ से एक से बारह तक। तो जब भी आप नंबर्स को तसव्वुर करें कि एक क्लॉक के अंदर आपके नंबर्स हैं और एक ऐसा रीसेट पॉइंट जहां से दोबारा से आपके नंबर्स रिवर्ट हो जाएंगे, उसको हम बेसिकली Modular Arithmetics के अंदर स्टडी करते हैं। यानी कि एक ऐसा पैटर्न जो बार-बार रिपीट हो रहा हो। Data science के अंदर कोई भी ऐसी चीज़ जो बार-बार आपको रिपीट कर रही है और एक रीसेट पॉइंट दे रही है, और साइक्लिकली हम उन चीज़ों को यहाँ पे Modular Arithmetics के अंदर देखते हैं। लेकिन इसका लिटरल मीनिंग जब भी आप डिफरेंट एग्जाम्पल्स को देखते हैं तो वो डिफरेंट होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे आपको एक मिसाल देता हूँ, पंद्रह का मॉड फोर की बेस पे कितना होगा, ये मुझे कोई बता सकता है? यानी कि जब हम इसको चार पे डिवाइड करते हैं, चार तीन बार बारह, पीछे क्या बचा तीन, तो हमारे पास यहाँ पे तीन इसका बेसिक जो हमारा मॉड होगा, ठीक है, मॉडुलस इसका होगा तीन। अब आगे बात करते हैं, सौ मॉड टेन ये कितना होगा जी, कोई बता सकता है सौ मॉड टेन कितना होगा? सौ मॉड टेन कितना होगा? सौ मॉड टेन हमारे पास रिमाइंडर कोई बचता ही नहीं है ना, आपको पता है ना डिविजिबिलिटी का रूल, दस और ये पूरे का पूरा डिवाइड हो जाएगा, देखे बगैर आप कह सकते हैं कि जीरो, यहां पे मॉडुलस जीरो होगा, ठीक है, क्योंकि आपके पास जितनी भी रेशो है वो सारी की सारी थ्रेशोल्ड के अंदर आ रही है, लीविंग अ रिमाइंडर ऑफ जीरो। तो इस तरीके से आप मॉड को डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको मॉड को समझना आ जाए, यानी कि वो ऐसा रिमाइंडर जब आप किसी को फॉर एग्जांपल सौ मॉड नाइन में यहां पे करता तो नाइन इलेवन आर नाइन्टी नाइन और मेरे पास एक बचता पीछे, ठीक है। So these kind of things happen inside of modulus कि एक आ गया आपके पास और आप यहां से चेक कर सकते हैं कि आपके पास उसका मॉडुलस कितना आ रहा है। से फॉर एग्जांपल मैं यहीं पे एक और क्वांटिटी लिखता हूं और उसको मैं कह देता हूं, यहाँ पे लिखता हूं मैं पचास, ठीक है, और इसका मॉड हम चेक करते हैं सात पे, तो ये होगा एक, क्योंकि सात सात बार उनचास एक बचता है। अगर हम दोबारा से पचास का मॉड आठ पे चेक करें तो आठ छः बार अड़तालीस दो होगा, नौ पे चेक करें तो नौ नौ बार इक्यासी होता है, नहीं, नौ पांच बार पैंतालीस पांच बचेगा। अगर मैं इसको यहां से अब छह पे ले आता हूं तो मेरे पास कितना आएगा इसका मॉड, छः आठ बार अड़तालीस, ठीक है, तो हमारे पास फिर से दो बचेगा। अगर मैं यहाँ पे पाँच करूँ तो वो ज़ीरो हो जाएगा, पाँच दस बार पचास। चार करूँगा तो मेरे पास कितना होगा, ज़रा गौर कीजिएगा, चार करूँगा तो कितना होगा, हाँ जी बारह चार बार अड़तालीस दो, तीन करूँगा तो सोलह तीन बार अड़तालीस होता है दो, दो करूँगा तो ऑब्वियसली ज़ीरो होगा, एक करूँगा तो भी हमारे पास कोई भी क्वांटिटी जो है यहाँ पे नहीं बाकी बचती, क्योंकि सारे के सारा हमारा डिवाइड हो जाएगा। सो, मुझे एक बात बताएं, आपको लग रहा है कि अगर मैं यहाँ से ज़ीरो से लेके नाइन तक गया हूँ, ठीक है, सॉरी एक से लेके नाइन तक गया हूँ क्योंकि हम नेचुरल नंबर्स को देख रहे हैं, तो हमारे पास ये क्वांटिटी एक ऐसा नंबर नहीं दे रही जो बार बार उसको रीसेट कर देता है, एक ऐसा थ्रेशोल्ड नहीं हमें दे रही। यहाँ पे चेक करें, पाँच पे ज़ीरो है, दो पे ज़ीरो है, एक पे ज़ीरो है, फिर एक दो तीन पे जब हम गए दो दो फिर ज़ीरो, दो पाँच दो एक, तो हमारे पास एक रेंज के अंदर चीज़ें रह रही हैं और एक रेंज के बाद ये सारे का सारा दोबारा से वापस थ्रेशोल्ड के अंदर आ जाता है। तो इसको फर्दर समझने के लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मॉडुलस जो है वो डिफरेंट नंबर्स का निकाल के देखें और इसकी डिफरेंट किस्म की जो थ्योरेटिकल एप्लीकेशंस है उसको अब मैं डिस्कस करता हूँ। लेकिन आप कोशिश करें कि मॉडुलस को यही समझें कि आपके पास दो एंटिटीज़ होती हैं, एक एंटिटी को आप पहले लिखते हैं और दूसरी एंटिटी को बाद में लिखते हैं। तो हम यहाँ पे कह देते हैं, अगर मैं यहाँ पे लिखूँ ए मॉड सॉरी एन, तो हमारे पास इसका मतलब ये होता है कि जो ए है ये एक कोई भी एक अमाउंट है या आपके पास एक नंबर है बड़े वाला, ठीक है, इसको आप डिवाइड कर रहे हैं विद एनी इंटीजर और जो उसका रिमाइंडर बचता है वो हमारे पास मॉड होता है, ठीक है, समझ आ गई बात की। तो बेसिक इसका ऑपरेशन ये होता है हमारे पास। Okay, let's let's go into detail. अब इसकी एप्लीकेशन देखते हैं और इसको दोबारा से हम वापस आके फिर चेक करते हैं। सबसे पहले इसकी एप्लीकेशन Modular Arithmetic की, वही बात, नंबर थ्योरी को आप जानते हैं, क्रिप्टोग्राफी इसके अंदर सबसे पहले आएगी। सेकंड जो है हमारे पास that would be computer science. Third हमारे पास म्यूजिक की थ्योरी जो है वो इसके ऊपर बनती है, मैं आपको बताता हूं कैसे। फोर्थ हमारे पास है कैलेंडर की कैलकुलेशन जो हर साल हमारे पास आता है।
तो ये चार एप्लीकेशन ऐसी हैं जो रेगुलर बेस के ऊपर साइक्लिक वे में चल रही होती हैं। तो इसी से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अच्छा टोटल ये था, इसको इतने पे डिवाइड करें तो क्या बचता है। से फॉर एग्जांपल 365 है, ठीक है, अगर हम इसको डिवाइड करते हैं मॉड पूरे एक साल के दिनों पे और उसको 12 मॉड ले लेते हैं तो हमें पता चल जाएगा ये कितने पे डिवाइड हो रहा है, ठीक है। और हम इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं जो हमारे पास रिमाइंडर बचता है वो क्या हमें सिनेरियो बताता है। ये बेसिकली कैलकुलेशंस की चीज़ें हैं। म्यूजिक थ्योरी के अंदर भी आपको पता है कि एक स्पेसिफिक बीट के बाद वो दोबारा से बीट स्टार्ट हो जाती है। अगर किसी को नहीं समझ तो उनके पास स्पेसिफिक टिक्स होती हैं, 4 या 8, उसके ऊपर वो म्यूजिक चलता है, 1 2 3 4 5 6 7, फिर वापस आके फिर वापस इसी तरीके से साइकिल में चलता है। हमारे पास कैलेंडर की कैलकुलेशन जो इसके अंदर भी Modular Arithmetics यूज़ होती हैं कि कैलेंडर की बेस पे कितने साल गुजर चुके हैं और कितना काम हम कर रहे हैं। सो बेसिकली नंबर थ्योरी की ये फर्दर ब्रांच है Modular Arithmetics, जिसको डिफरेंट कैलकुलेशंस के अंदर यूटिलाइज करके हम बेसिक ऑपरेशंस जो है उन्हें परफॉर्म करते हैं। और ये बेसिक ऑपरेशंस हमें किन चीज़ों के ऊपर, अ, लेके जाते हैं? फोरकास्टिंग। फोरकास्टिंग आप इससे निकाल सकते हैं कि ये जो आज इवेंट हुआ है ये पिछले 20 साल में कभी नहीं हुआ। इस तरह की चीज़ें आप Modular Arithmetics के थ्रू देखते हैं। बेसिकली इसके पीछे कंप्यूटेशन ही है और ये Modular Arithmetics साइक्लिक वेज के अंदर ज़्यादा यूज़ होती है। टाइम सीरीज़ के एनालिसिस के अंदर बड़ी यूज़ होगी, जहाँ पे साइक्लिक कैलकुलेशंस आपने करनी होगी वहाँ पे यूज़ होगी, जहाँ पे आपका सारा सिस्टम रीसेट हो जाता है वहाँ पे यूज़ होगी। से फॉर एग्जांपल आपका टेम्परेचर जो है सर्दियों में और होता है, गर्मियों में और होता है, so you have some kind of patterns inside, आप उनको स्टडी कर सकते हैं यूजिंग Modular Arithmetics. और मॉडुलस जो है इसकी बेसिस मॉडुलस की बेस पे चल रही होती है। अब एक आपसे मेरी रिक्वेस्ट और है कि मॉडुलस को आपने डिफाइन करना है, खुद से पढ़ना है एक दफ़ा, और मॉडुलस होता क्या है, कैसे कैलकुलेट किया जाता है, मैथमेटिकल इसकी इक्वेशन कौन-कौन सी हैं, and how we can find a mod of different numbers. ठीक है, ये आपकी छोटी सी असाइनमेंट है। ये असाइनमेंट देने का मकसद ये है ताकि आप इसको थोड़ा सा रिवीजन में लेके जा सकें। होपफुली आपको समझ आ गई है। अगर लाइक नहीं किया हो तो प्लीज़ इस, अ, लाइक, इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, Subscribe कर दें। अ, you know what I mean. क्या ख्याल है, नहीं करना? नहीं तो ना सही यार, मैं क्या कर सकता हूँ।